हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पे। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को क्लियर करने वाले हैं जो इस प्रकार से है। क्वेश्चन आपका होने वाला दोस्तों, पर्यावरण अवनयन से क्या आशय है। क्वेश्चन क्या रहेगा कि पर्यावरण अवनयन से क्या आशय है तथा इसके कारणों की vivechana Karen. सबसे पहले हम लोग जानते हैं कि ये क्वेश्चन कितने प्रकार से पूछा जा सकता है, ठीक है। तो देखिए अगर क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन आपका तीन तरीके से पूछा जा सकता है कि पर्यावरण अवनयन का क्या तात्पर्य है, इसके कारणों की vivechana कीजिए। अथवा में पूछा जा सकता है कि पर्यावरण क्षरण से, पर्यावरण क्षरण से आपका क्या अभिप्राय है, इन कारणों का स्पष्ट कीजिए। या तो पूछा जा सकता है कि पर्यावरण विनष्टीकरण को स्पष्ट कीजिए, ठीक है। अब देखिए अगर क्वेश्चन यहाँ पे आता है पर्यावरण क्षरण, ठीक है, पर्यावरण क्षरण या तो पर्यावरण अवनयन, तो पर्यावरण अवनयन या तो क्षरण का मतलब क्या होता है? तो अगर सीधे से भाषा में अगर हम बात करें तो पर्यावरण अवनयन का मतलब होता है या तो क्षरण का मतलब होता है कि हमारे प्राकृतिक चीज़ों का, प्राकृतिक चीज़ों कहने का मतलब है जल हो गया, वायु हो गया, भूमि हो गया, ठीक है, उन चीज़ों का दोहन, उन, उन चीज़ों के गुणवत्ता में कमी आना कोई क्या कहलाता है, पर्यावरण अवनयन कहते हैं, ठीक है। देखिए उत्तर में बताया गया आपको, उत्तर में इस प्रकार से लिखना है कि पर्यावरण क्षरण या तो पर्यावरण अवनयन, यहाँ पे चरण आ गया, क्षरण होगा वो, ठीक है। पर्यावरण क्षरण से तात्पर्य उस प्रक्रिया से है जिसके माध्यम से हमारे पर्यावरण अर्थात जल, वायु और भूमि का तीव्र गति से दोहन हो रहा है। मीन्स पर्यावरण क्षरण उस प्रक्रिया को कहते हैं जिसके माध्यम से क्या हो रहा है, हमारे पर्यावरण में, हमारे पर्यावरण में स्थित प्राकृतिक चीज़ों का जल, वायु, भूमि और तरह तरह के जितने भी प्राकृतिक चीज़ें हैं उसका तीव्र गति से दोहन होना ही क्या कहलाता है, पर्यावरण क्षरण कहलाता है या तो पर्यावरण अवनयन कहलाता है, ठीक है। यहाँ तक समझ गए होंगे। अब देखिए पॉइंट बना के आपको बताया गया है कि पर्यावरण अवनयन के अंतर्गत पर्यावरण में होने वाले वो सारे परिवर्तन आते हैं जो अवांछनीय हैं और किसी क्षेत्र विशेष में या पूरी पृथ्वी पर जीवन को खतरा उत्पन्न करते हैं। इस कहने का मतलब यह है कि पर्यावरण अवनयन के अंतर्गत पर्यावरण में होने वाले वे सारे परिवर्तन आते हैं जो क्या है, अवांछनीय हैं, ठीक है, और किसी विशेष क्षेत्र में या पूरी पृथ्वी पर जीवन को खतरा उत्पन्न करते हैं। ये क्या करता है, पूरे क्षेत्र पर या तो पूरे पृथ्वी पर क्या करता है, जीवन को खतरा उत्पन्न करता है। हमारे जो जीव जंतु हैं उन लोगों को क्या करता है, खतरा उत्पन्न करता है। अतः इसके अंतर्गत प्रदूषण, जलवायु परिवर्तन, जैव विविधता का चरण एवं अन्य प्राकृतिक आपदाएं इत्यादि शामिल की जाती है। अगर इसके अंतर्गत की बात करें तो इसके अंतर्गत जो है ना क्या क्या शामिल किया जाता है, तो प्रदूषण शामिल किया जाता है, जलवायु परिवर्तन शामिल किया जाता है, जैव विविधता शामिल किया जाता है और कई प्राकृतिक आपदाएं इसके अंदर शामिल किया जाता है। ये किसके कारण होता है, तो पर्यावरण अवनयन के कारण ही ये चीज़ होता है, ठीक है।
अब क्वेश्चन में जैसा कि बोला गया था पर्यावरण अवनयन के कारण, तो हम लोग जानते हैं कि पर्यावरण अवनयन के क्या कारण है। कुछ तो कारण हो गया ना पर्यावरण अवनयन के। पर्यावरण आखिर इसका क्षरण जब हो रहा है, प्राकृतिक चीज़ों का जब क्षरण हो रहा है तो कैसे हो रहा है, तो वो यहाँ पे लिखा हुआ है कि पर्यावरण अवनयन के प्रमुख कारण निम्नलिखित हैं। पहला जो कारण है इसका, पहला कारण है वनों का ह्रास या वन विनाश। हम लोग सभी देखते जा रहे हैं दोस्तों, हम जिस जिस समाज में हम लोग रहते हैं हम लोग सब देख रहे हैं कि धीरे धीरे क्या हो रहा है, वनों का विनाश होते जा रहा है। अभी अगर हमारे गांव का भी विकास करना होता है, शहर का भी विकास करना होता है, जैसे मान लीजिए सड़क योजना जारी हो गया, तो सड़क के किनारे जितने भी पेड़ हैं सबको काट दिया गया, है ना। तो तरह तरह के मतलब उद्योगों का विकास करने के लिए, मतलब हमारा विकास करने के लिए क्या हो रहा है, वनों का विकास हो रहा है। उसके साथ साथ हमारे ग्रामीण महिलाएं जो है वो क्या करती है, वनों को काट करके ले आती है, जिसका प्रभाव जो है किस पे पड़ता है, हमारे वायुमंडल पे पड़ता है, हमारा पर्यावरण पे पड़ता है, है ना। जैसे कि देखिए पॉइंट नंबर वन में आपको बताया गया है कि वनों का ह्रास या वन विनाश। कहा गया है कि वनोन्मूलन पर्यावरणीय क्षरण के प्रमुख कारणों में से एक है। वन का हट जाना जो है ना पर्यावरणीय क्षरण का प्रमुख कारण में से एक है। हमारे पर्यावरण को सुरक्षित व स्वच्छ बनाने में वनों का बहुत महत्व है, परंतु मनुष्य अपनी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए वन की पर्यावरणीय व जैविक महत्व को अनदेखा कर रहा है। मनुष्य क्या कर रहा है, अपने आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए जो है ना क्या कर रहा है, दिन प्रतिदिन जो है ना वनों का दोहन करते जा रहा है। जो हमारे पर्यावरण को क्या करता है, सुरक्षित व स्वच्छ बना करके रखता है, उसी को मनुष्य क्या कर रहा है, दिन प्रतिदिन दोहन करते जा रहा है, उसका काटते जा रहा है। उसके साथ देखिए बोला गया है और दिन प्रतिदिन वनों का दोहन कर रहा है, ठीक है। बताया गया है कि दिन प्रतिदिन वनों का दोहन के कारण पर्यावरण का क्षरण हो रहा है, ठीक है। और दिन प्रतिदिन दिन जब वनों का दोहन हो जाएगा, मान लीजिए अगर हम रोज़ वनों की कटाई करेंगे तो क्या वन बचेंगे, जंगल बचेंगे। और जब जंगल ही नहीं बचेंगे तो हम लोगों को ऑक्सीजन कहाँ से मिलेगा, मिल पाएगा क्या? नहीं मिल पाएगा। पेड़ पौधे क्या करते हैं, हमारे वायुमंडल से क्या खींचते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड खींच लेते हैं, ठीक है, और हम लोगों को जो है ना शुद्ध ऑक्सीजन देते हैं। लेकिन जब पेड़ पौधे ही नहीं रहेंगे तो क्या हम लोग कार्बन डाइऑक्साइड लेके जिंदा रहेंगे? नहीं, ठीक है। तो अगर पेड़ पौधे मरेंगे, हमारे पर्यावरण अगर बिगड़ेगा, पर्यावरण का संतुलन अगर बिगड़ेगा, तो उसके साथ साथ पूरा जीव जो है ना, ये पूरा पृथ्वी क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए इसका दूसरा कारण है जनसंख्या वृद्धि। क्या है, जनसंख्या वृद्धि। कहने का मतलब ये है, जैसे मान लीजिए हमारा पर्यावरण है, हमारा पर्यावरण है, यहाँ पे जैसे जैसे जनसंख्या का वृद्धि होगा उसके लिए आवश्यकता भी तो बढ़ेगा। क्या होगा, आवश्यकता भी तो बढ़ेगा, ठीक है। जब आवश्यकता बढ़ेगा तो वो उसको पूर्ण करने का प्रयास भी करेगा, और पूर्ण करने का प्रयास करेगा तो वह प्रकृतियों का दोहन करना स्टार्ट कर देगा।
जैसे कि देखिए बताया गया इसमें जनसंख्या में हुई अभूतपूर्व वृद्धि के कारण पृथ्वी पर हर उस गतिविधि में तेजी आई है जिससे पर्यावरण को नुकसान पहुंचाया जाता है, क्योंकि मनुष्य पूर्ण रूप से अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए प्रकृति पर निर्भर रहता है। जैसा कि अगर बात करें मनुष्य का, तो मनुष्य जो है ना पूर्ण रूप से जो है ना अपनी आवश्यकताओं को पूर्ति करने के लिए जो है प्रकृति पर ही निर्भर रहता है। और जितनी जनसंख्या बढ़ेगी प्राकृतिक चीज़ों का दोहन भी बढ़ेगा। जितना जितना जनसंख्या बढ़ेगा प्राकृतिक जितने भी चीज़ हैं, ठीक है, सबका दोहन भी बढ़ता जाएगा और पर्यावरण पर इसका दुष्प्रभाव भी पड़ते रहेगा, ठीक है। पर्यावरण पर क्या रहेगा, इसका दुष्प्रभाव जो है वो पड़ता रहेगा। अतः स्पष्ट है कि जनसंख्या वृद्धि जो है पर्यावरणीय क्षरण का प्रमुख कारण है। अतः इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि जनसंख्या वृद्धि भी क्या है, पर्यावरण क्षरण का एक प्रमुख कारण है, ठीक है। दूसरा कारण आप समझ गए होंगे। चलिए तीसरा कारण में हम लोग आगे आते हैं। देखिए तीसरा कारण की अगर बात करें तो तीसरा कारण है जलवायु परिवर्तन। क्या है? जलवायु परिवर्तन। कहा गया है कि जल, ऐसा नहीं है कि सिर्फ वनों की कटाई से ही पर्यावरण का क्षरण हो रहा है, सिर्फ जनसंख्या वृद्धि से ही पर्यावरण का क्षरण हो रहा है, नहीं, जलवायु परिवर्तन से भी क्या हो रहा है, पर्यावरण का क्षरण हो रहा है। कैसे? तो देखिए अभी हम लोग सब जानते हैं कि हमारे घरों में जो है ना, हम लोगों के सुविधा के लिए रेफ्रिजरेटर आता है, एसी आता है, लेकिन हम लोग ये चीज़ से तात्पर्य नहीं है ना कि उससे कितना खतरनाक गैस निकलता है। सीएफसी गैस निकलता है, क्लोरो क्लोरोफ्लोरोकार्बन, जो क्या करता है, हमारे ओजोन परत को क्षय करता है। और जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया था कि ओजोन परत अगर क्षय हो जाएगा ना, तो सूर्य की पराबैंगनी किरणें जो है हमारे पृथ्वी पर डायरेक्टली पड़ेगी, और जब पृथ्वी पर पड़ेगी ना और हम यहाँ के मनुष्यों पे पड़ेगी तो यहाँ के मनुष्य जो हो क्या हो जाएंगे, त्वचा कैंसर के शिकार हो जाएंगे, है ना। तो इस प्रकार से क्या हम लोगों को दिक्कत होगा कि नहीं होगा? जरूर दिक्कत होगा, ठीक है। तो देखिए इसमें बताया गया है कि पर्यावरणीय क्षरण में जलवायु परिवर्तन भी मुख्य भूमिका निभाता है। ग्रीन हाउस गैस उत्सर्जन में वृद्धि के कारण जलवायु में तीव्र गति से परिवर्तन हो रहा है। जब यहाँ पे ग्रीन हाउस गैस बढ़ रहा है ना, धरती का तापमान जब बढ़ रहा है तो इससे क्या हो रहा है, जलवायु में तीव्र परिवर्तन भी हो रहा है, ठीक है। जिसमें बरसात का मौसम रहता है उसमें धूप किया जाता है, ठीक है, जिसमें धूप का मौसम आता है उसमें बरसात हो जाता है। तो यहाँ का क्या हो चुका है, पर्यावरण संतुलन जो है ना बिगड़ने लगा है धीरे धीरे, ठीक है। आगे बताया गया कि ग्रीन हाउस गैस में वृद्धि होने के कारण जैव विविधता पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ रहा है और इस तरह के जलवायु परिवर्तन के कारण आने वाली वर्षों में पृथ्वी का तापमान में वृद्धि हो जाएगी, जिसका सीधा असर जो है ना पर्यावरण तथा पर्यावरण में रहने वाले जीव जंतुओं, पेड़ पौधों पर देखने को मिलेंगे। कहा जाता है कि देखिए यहाँ पे जब ग्रीन हाउस गैस का प्रभाव जब बढ़ेगा, ग्रीन हाउस गैस जब बढ़ेगा ना, तो उससे क्या हो जाएगा, हमारे पृथ्वी का तापमान बढ़ जाएगा। क्या हो जाएगा, पृथ्वी का तापमान में वृद्धि हो जाएगा, जिसका सीधा असर किस पे होगा, तो हमारे पर्यावरण पे होगा और पर्यावरण में रहने वाले जीव जंतु में होंगे, पेड़ पौधे में देखने को मिलेंगे। इस तरह से हम लोग कह सकते हैं कि जलवायु परिवर्तन भी क्या है, पर्यावरण क्षरण का, अवनयन का एक प्रमुख कारण है, ठीक है।
अब देखिए चौथा इसका कारण जो है प्रदूषण। क्या है? प्रदूषण कहा जाता है दोस्तों कि आज के इस वैज्ञानिक युग में औद्योगिकरण और शहरीकरण का विकास बहुत तेजी से हो रहा है। अगर हम लोग आज के युग की बात करें तो इस युग में क्या हो रहा है, वैज्ञानिक युग में जो है ना औद्योगिकरण और शहरीकरण का विकास बहुत तेजी से हो रहा है, ठीक है। और औद्योगिकरण और शहरीकरण का विकास करने के कारण हम लोग क्या कर रहे हैं, पर्यावरण को प्रदूषित करते जा रहे हैं। बताया जाता है कि इनकी वृद्धि के कारण पारिस्थितिक तंत्र पर इसका नकारात्मक प्रभाव पड़ा है, क्योंकि इसके विकास के कारण वायु, जल एवं भूमि आदि प्रदूषण में बढ़ोतरी हुई है, जो पर्यावरण को नुकसान पहुंचाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। अतः स्पष्ट है कि प्रदूषण पर्यावरण अवनयन के प्रमुख कारणों में से एक है। इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि प्रदूषण भी क्या है, पर्यावरण अवनयन का एक प्रमुख कारण है। कैसे? देखिए मान लीजिए हम एक फैक्ट्री चालू किए, ठीक है, तो फैक्ट्री से धुआं तो निकलेगा ही, ठीक है, वहाँ से कचरा तो निकलेगा ही, ठीक है, वो कचरा कहाँ मिलता है, जल में मिलता है, वो धुआं कहाँ मिलता है, आसमान में जाता है, ठीक है, वायुमंडल में जाता है। तो हर तरीके से जो है ना हमारा पर्यावरण क्या हो रहा है, प्रदूषित होते जा रहा है। यहाँ पे जल भी प्रदूषित हो रहा है, तो यहाँ पे हवा भी प्रदूषित हो रहा है, हर चीज़ प्रदूषित होते जा रहा है। हम अपना विकास तो कर रहे हैं, हम अपने देश का विकास तो कर रहे हैं, लेकिन पर्यावरण को ना देखते हुए, अनदेखा करते हुए, तो क्या ये ठीक रहेगा? नहीं ठीक रहेगा। आगे चल के हम लोगों को ही प्रॉब्लम होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि प्रदूषण भी जो है क्या है, पर्यावरणीय अवनयन का एक प्रमुख कारण है। फिर देखिए पांचवा जो कारण है दोस्तों, प्राकृतिक कारण। पांचवा कारण क्या है? प्राकृतिक कारण। बताया जाता है कि पर्यावरणीय क्षरण में मानवीय गतिविधियों के अतिरिक्त कुछ प्राकृतिक कारण भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। कुछ प्राकृतिक कारण जैसे तूफान, भूस्खलन, सुनामी, भूकंप आदि भी मानव व पशु समुदाय एवं पेड़ पौधों के जीवन को समाप्त कर देते हैं, जिससे पर्यावरण चक्र प्रभावित हो जाता है। अतः स्पष्ट है कि प्राकृतिक कारण भी पर्यावरण चरण के प्रमुख कारणों में से एक है। देखिए बताया गया है कि प्राकृतिक कारण कैसे, प्राकृतिक कारण पर्यावरणीय क्षरण का एक महत्वपूर्ण कारण है। तो बताया जाता है जैसे मान लीजिए प्राकृतिक प्राकृतिक आपदाएं, जैसे प्राकृतिक आपदा आता है, भूस्खलन आ जाता है, कभी कभी भूकंप आ जाता है, कभी सुनामी आ जाता है, जिसके कारण क्या होता है कि पृथ्वी पे उपलब्ध सारे चीज़ें, चाहे वो मनुष्य हो, जीव जंतु हो, पशु पौधे हो, ठीक है, हर चीज़ क्या हो जाता है, समाप्त हो जाता है। और जब यहाँ पे पेड़ पौधे ही नहीं रहेंगे, मनुष्य ही नहीं रहेंगे, ठीक है, तो क्या यहाँ का पर्यावरण चक्र सही से चलेगा? नहीं चलेगा, ठीक है। इससे क्या होगा, हमारा पर्यावरण चक्र जो है ना वो प्रभावित होगा, जालतंत्र यहाँ से टूट जाएगा, और जब जालतंत्र टूट जाएगा ना तो इससे पर्यावरण का भी क्या होगा, क्षरण होगा, ठीक है। तो अतः स्पष्ट है कि पर्यावरण प्राकृतिक कारण भी क्या है, पर्यावरण क्षरण के प्रमुख कारणों में से एक है। फिर देखिए इसका छठा कारण जो है प्राकृतिक चीज़ों का अत्यधिक दोहन। प्राकृतिक चीज़ों का अत्यधिक दोहन कहने का मतलब है दोस्तों, जैसा कि हम लोग सब जान रहे हैं कि अगर हम लोग को कहीं जाना होता है ना, तो अगर एक लीटर पेट्रोल का जरूरत होता है ना, तो थोड़ा सा हम लोग एक्स्ट्रा ले लेते हैं, ठीक है, कि चलो कोई दिक्कत नहीं है, बढ़ेगा तो रहेगा, ठीक है। या तो मान लीजिए कि जितना जनसंख्या बढ़ रहा है, ठीक है, जनसंख्या बढ़ रहा है, सब लोग क्या करते हैं, इतना गाड़ी खरीद लिए हैं ना कि दिन प्रतिदिन डीजल, पेट्रोल आदि का जो है ना अंधाधुन खपत होते जा रहा है। अगर ज़रूरत भी नहीं है ना फिर भी लोग पेट्रोल भरा करके यहाँ जा रहे हैं, वहाँ जा रहे हैं, ठीक है, ज़रूरत नहीं है फिर भी। तो इस प्रकार से हम लोग देख रहे हैं ना कि हम लोग क्या कर रहे हैं, प्राकृतिक चीज़ों का जो है ना अत्यधिक दोहन कर रहे हैं, ज़रूरत नहीं होने के बावजूद भी उसका क्या कर रहे हैं, दोहन कर रहे हैं, ठीक है। जैसे कि यहाँ बताया गया है कि मनुष्य अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए दिन प्रतिदिन प्राकृतिक चीज़ों, संसाधनों का दोहन बड़ी तेजी से कर रहा है। मनुष्य क्या करता है, अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए जो है दिन प्रतिदिन प्राकृतिक चीज़ों का, संसाधनों का दोहन जो है ना बड़ी तेजी से कर रहा है, ठीक है। बताया गया है कि वन्य जीव का शिकार, प्राकृतिक संसाधन जैसे कोयला, पेट्रोल, डीजल आदि का प्रयोग, गैर इमारती लकड़ियों प्रयोग आदि का कानून चाहे गैर कानूनी तरीके से बहुत तेजी से दोहन किया जा रहा है। देखिए मनुष्य क्या कर रहा है, हमारे जितने भी प्राकृतिक चीज़ हैं, प्राकृतिक संसाधन है, कोयला हो गया, पेट्रोल हो गया, डीजल हो गया, लकड़ियाँ हो गया, ठीक है, सबका जो है ना, चाहे वो कानूनी हो चाहे वो गैर कानूनी हो, सब तरीके से क्या कर रहा है, बहुत तेजी से इसका दोहन करते जा रहा है, जिससे क्या हो रहा है, हमारा पारिस्थितिक तंत्र जो है ना बहुत बुरी तरीके से प्रभावित हो रहा है। क्या हो रहा है, पारिस्थितिक तंत्र जो है ना बहुत बुरे तरीके से प्रभावित हो रहा है। और इससे स्पष्ट होता है ना कि प्राकृतिक चीज़ों का अत्यधिक दोहन भी क्या है, प्राकृतिक दोहन का एक प्रमुख कारण, प्राकृतिक अवनयन का एक बहुत बड़ा कारण है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा कि क्या क्वेश्चन बताया गया है। अब हम लोग बढ़ते हैं इसके निष्कर्ष के। निष्कर्ष में हम लोग लिखेंगे कि उपयुक्त सभी बिंदुओं से यह स्पष्ट होता है कि यह सभी पर्यावरण अवनयन के प्रमुख कारण है। कहने का मतलब यह है कि उपरोक्त जितने भी बिंदु हम लोग पढ़े, ठीक है, जितने भी कारण हम लोग पढ़े, उससे हम लोगों को यह स्पष्ट होता है ना कि केवल एक ही कारण नहीं है जिससे पर्यावरण अवनयन होता है, पर्यावरण का क्षरण होता है। ऐसे बहुत से कारण हैं जिससे पर्यावरण का क्या हो रहा है, क्षरण हो रहा है, ठीक है, जो आपको उपरोक्त में बताया गया है, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे कि क्वेश्चन में क्या बोला गया है और क्या इसमें से बताना है, ठीक है। और अगर ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, ठीक है। और इससे रिलेटेड और भी अगर क्वेश्चन चाहिए होंगे, मेजर Economics का, मेजर History का, किसी का भी चाहिए होगा तो मुझे कमेंट करें। और ऐसे ही वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया होगा, वहाँ से आप लोग मेजर Economics के सारे वीडियो को देख सकते हैं। उसके साथ साथ पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं Teligram group में जुड़ करके, ठीक है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।